हेलो गाइस, तो अगर आप लोग DAVV में एडमिशन लेना चाहते हो, मिस Devi ahilya Vishwavidyalaya में एडमिशन लेना चाहते हो, तो इस वीडियो में हम लोग उसकी कट ऑफ के बारे में एनालाइज करेंगे कि लास्ट ईयर की से जो कट ऑफ है वो ज़्यादा जाएगी या फिर कम जाएगी। बेसिकली हम लोग सारे कट ऑफ फैक्टर के बारे में बात करेंगे एंड प्रिडिक्ट करेंगे कि क्या कट ऑफ इस बार हाई जा सकती है या फिर लो जा सकती है। एंड अगर मैं बात करूँ कोर्स वाइज कट ऑफ, वो अभी इसमें भी डिस्कस नहीं करेंगे, मैं भी नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर मैं सबसे फर्स्ट बात करूँ तो सबसे फर्स्ट आती है कितने स्टूडेंट ने DAVV को सिलेक्ट किया था cuet में, तो उसके बाद ही वो रजिस्टर कर सकते, अदरवाइज वो एलिजिबल नहीं होंगे। तो जो भी स्टूडेंट सेलेक्ट नहीं किए थे DAVV को, वो, वो उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं और एंड वो एलिजिबल भी नहीं होंगे। तो अगर मैं इसके डेटा के बारे में बात करूँ तो लगभग वन लाख स्टूडेंट ने उसे सेलेक्ट किया है cuet के फॉर्म में, cuet UG के में। एंड अगर मैं बात करूँ तो लास्ट ईयर यही नंबर 78,000 था। अगर मैं बात करूँ लास्ट ईयर तो लास्ट ईयर 78,000 ने इसे सेलेक्ट किया था जब वो cuet UG की फॉर्म फिलअप कर रहे थे। तो आपको 22,000 स्टूडेंट इंक्रीज देखते हुए मिलेंगे। लास्ट ईयर 78 थी एंड इस ईयर 1 लाख हो गई है। उसके बाद मैं बात करूँ नेक्स्ट के बाद मैं अगर सेकेंड फैक्टर की बात करूँ तो सेकेंड आती है टोटल रजिस्ट्रेशन। तो अगर मैं बात करूँ तो अभी जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अभी इसकी रजिस्ट्रेशन ओपन नहीं हुई है, इसीलिए हम लोग को अभी पता नहीं है कि कितने स्टूडेंट इसमें रजिस्टर करेंगे। बट अगर मैं रफ आइडिया दूँ तो अराउंड आप लोग टेन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड या फिर फिफ्टी टेन थाउजेंड के से कम ही नंबर रहती है। इस ईयर में भी इस बार जा सकती है। लास्ट ईयर अराउंड 10,000 ही रजिस्ट्रेशन हुए थे। उसमें भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो मल्टीपल university का फॉर्म फिलअप करते हैं, तो दैट्स वाई वो एडमिशन नहीं लेते हैं कि जो एडमिशन है वो दूसरी university में हो जाती है, तो वो फिर ये university की counselling अटेंड नहीं करते हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद ही हमें पता चलेगा कितनी इस बार रजिस्ट्रेशन हुई है। उसके बाद थर्ड में बात करूँ तो थर्ड आती है सीट्स। तो अगर मैं सीट बात करूँ टोटल जितने भी कोर्सेस अवेलेबल हैं यूजी के लिए, टोटल मिला के अगर मैं कोर्सेज की बात करूँ तो अराउंड, अ, जो 1400 सीट अवेलेबल है, तो अराउंड 1400 सीट हैं जो जिस पे एडमिशन होंगे DAV में cuet के थ्रू। उसके बाद नेक्स्ट मैं बात करूँ तो नेक्स्ट आती है कैटेगरी। तो ये डिपेंड करती है स्टूडेंट टू स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट के पास रिजर्वेशन रहता है, लाइक वो S C, S T, E W S, P W D, या फिर वो अगर ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो फिर उनकी रिजर्वेशन रहती है, तो जो उनकी कट ऑफ होती है वो ऑब्वियसली कम रहती है अगर मैं जनरल के कैंडिडेट से बात करूँ। तो आई होप ये सारे फैक्टर हैं जो आप लोग को क्लियर हो गए होंगे। तो ये सबसे आप लोग की कट ऑफ ज़्यादा या कम होती है। तो अगर आपके पास रिजर्वेशन रहती भी है तो फिर आ-, आपकी जो एडमिशन है एंड अगर आपके उतने मार्क्स नहीं है कंपेयर टू अदर स्टूडेंट, आप अच्छे उतने परफॉर्म नहीं कर पाए, फिर भी आपकी इसमें एडमिशन हो सकती है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो एंड DAVV की update के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।